सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकोन दबाना ना भूले ताके हमारे हर वीडियो के अपडेट्स आप तक पहुँच है असलाम वाले कुम और में तो लाइब बरकादू एट साइंस ब्रीज कोर्स का दूसरा दिन सरगर्मी नमदो आई समझते हैं जड़े तना पते फूल हवाला जमाद हफ्तूम सबक नमबर दो नमदाद की साख तरफाल सबक नमबर दो इसको लिया गया है और आपको रिवीजन करना है आम उजशी महसर मौशाहद आती खुसुसियाद की बन्याद पर नमदाद के आज़ा के खुसुसियाद तरफाल बताता है जड़ यहां जड़ की शक्ले दी हुई है किस तरह से असल जड़ होती है सबसे नीचे जड़ टोपी पिस जड़ का असास जड़ बाल नुजर आ रहे हैं असल जड़ और उसकी सांगी जड़ इस तरह से यहां पर बताया गया है कि इतिदाई जड़ से बनने वाली जड़ की नशुन नुमा जमीन में होती है जमीन से लगाओ हिस्सम मूटा होता है और बत्तरी मखरूरती होकर नोगदार हो जाता है सहारे के लिए जमीन के अंदर बढ़ने वाला यहीं सा जड़ कह राता है। जड़ू की किस्म, जड़ों की दो किस्मे हैं असल जड़ और रेशेदार जड़ु कुछ नम बताय्द है कि जड़ों से जमीन में सानवी जड़ें निकलती जड़ुए हैं, जड़ें में तिरच रेशेदार जड़ में एक साथ उपर से बहुत सारे जड़े निकलती नजर आ रहे हैं ये रेशेदार जड़े बढ़ने वाले तने से निकलने वाली रेशानुमा जड़ों को रेशेदार जड़ कहते हैं निसाल गेहूं मक्की प्याज दो डाला नबातात में असल जड़ होत आठ दिन निशुनुमा पाने वाली जड़ों का मुशायदा किजिए। इस तरह से आप जब पानी में रखेंगे यास को तो यहां जो रेशिदार जड़ देखे विए इस टाइप की जड़ों को निकलते भी नज़र आएंगे। तना अब हम पढ़ेंगे तनी के वारे में तना पत्ते पर गिरह पाई जाती हैं जहां गिरह होती हैं वहां से पत्ते निकलते हैं दो गिरहों के दर्मियान पासले को बेन गिरह कहते हैं पत्ते के तनी के सीरे को कली कहते हैं तना दिया है कि इस में इस शकuar में आप देख रहें जैसे बेन गिरा गिरा जह जोर नज़र आता है वह गिरा और इसके बीच में जय कि बेंद गिरा इस ताहर में तो मफें रहते हैं और टैने वाला ब्ढ़ने वाला इससा यहां आपने धνε नजर आ रहा है इसको द्वर ओंद रहा है इन जे परवाभ पहला होगा हिस्सारा वर्क कहलाता है यहां पर आप डिखना पत्टे केलिक नूखदर तर्मियानी डिया है फالकैसित पत्ति게 हाशिया नूखक्तृत नूखदरु से रास कहते हैं किनारे पत्ते के हाशिया तर्मियानी डेको उख़दरुड़। पत्तों की अहम किस्म, कुछ नबातात के पत्तों में एक ही वरक और एक ही दरमियानी रग होती है ऐसे पत्तों को मुफरत पत्ता कहते हैं, मिसाल आम जासंदी। जन नमाताद के पत्तों में दर्मियानी रख, क्याता पह लगता हुए छोटे cumplित एसे पत्ते में आहां है है, तो ये जो है, दोनों तरह के पत्ते दिखाए गए हैं, पीपल के पत्ते के वर्के में दर्मियानी रग होती है, इसलिए वर्का दो हिसम बटा होना दर आता है, मोटी रग से सानवी रगे निकल कर जाल त्यार करती है, पीपल के वर्के में जालदा रगेत होती है, मक्कई या जासंदी के पूल की बहुत ही कॉमन है और अक्सर हर क्लासेज में हर आग दस ही तक आपको नजर आएगी क्योंकि इसमें हर चीज रहती है इसलिए शुप को मिसाल के तौर पर दिखा जाता है इसमें जो है आप सबसे नीचे डंठल देख रहे हैं फिर बेजा दान प्याला ग कियाते हैं यहाँ पर बेजा दान के और मादा दोनों तरह जो अजज़ा पाई जाते हैं है इस तरह से फूल इसमें आप देख रहे हैं कि क्या एक चीज़एं अर्फ हैं पूल के चारे से नर्रकोट मादा कोट प्याला गुल ताज़ प्याला हूल पूल जब कली के हलक में होता है तो उसकी पंगडियां हरे पत्तों से धगी होती ही, ये घलाफ प्याला गुल के लाता है, ताजगुल पंगडियां से बना होता है, मुक्तलिक फूनों, वस्थान, गुलाम मुगरा सेवंती, जासंदी, कनीर के ताजगा थान के साथ, पर में मुशा और बेजितान पाई जाते हैं, फल, इसके बादे फल, फल तो आपने बहुत सवारे देखे होंगे, आम, अमरूद, मुंग, फली, मटर, गेहूं, इहां सब के बारे में इनके बीजों का मुशाइदा कीजिए, इने तीन ता चार घंटे पानी में बिगोएं, अंगुठे और जिन बीजों के दो मसावी हिस्से होते हैं, जिन बीजों के दो मसावी हिस्से होते हैं, जिन बीजों के दो मसावी हिस्से होते हैं, जिन बीजों के दो मसावी हिस्से नहीं होते हैं, जिन बीजों के दो मसावी हिस्से नहीं होते हैं, जिन बीजों के दो मसावी हिस्से नह मटर, सेव, मक्कई तो आपको इसमें से क्या अलग नजर आ रहा है तो अभी हमने पड़ा किस तरह से जो दो डाला बीज होते हैं और एक डाला बीज होते हैं तो यहाँ पर मुंख, फली, मटर, सेव, दो दाला नपाता थे हैं और इनकी वीज में दो दाले होती हैं बगई इससे अलग है इसको हम गायर मुतालिग या और्मेन आउट करेंगे तलुक मुकरमल कीजिए वर्के कसिरा रास वर्की का किनारा अभी हमने पत्ती की शक्त में देखा था कि वर्की का सिरा जो है वह रास हैं तो मूली गाजर शकरकंद चल्जम यह सब पोदे के जड़ हैं और यह जड़ें जब गिजा को जखीरा करती हैं तो इस तरह से यह फूले हुए और इसमें गिजा का जखीरा रहता है जिसका इस्तमाल हम करते हैं तिसरा खुशबुदार पूलों पर केड़े मंड लाते हैं और इससे जो तॉलीदी अमल है ना बादाब का वो होता है जिसमें हम पूल में देखते हैं कि जो जीरा दान है इसमें से जीरे जो कीड़े मकोड़े हैं या परिंदे उनके पंजों पिच्पक जाते हैं और फिर हो बेजा दान में यह कलगी दिखरी उसके जरीए पहु आपको यह नहीं पर दियो यह उपर इस शकल को देखिए और वापर इसको बनाईए पसाज के लिए इतना है अल्ला आफिस